Hello friends, welcome my YouTube channel में आपका स्वागत है। फिर से हम एक नई वीडियो के साथ आ चुके हैं, अपडेट वीडियो के साथ आ चुके हैं। आज की जो वीडियो की आपके लिए बहुत ही इंटरेस्टिंग और प्यारी सी अपडेट लेकर आ चुका हूँ, यानी कि परमानेंट आपके यहाँ पर जो नर्सिंग ऑफिसर की वैकेंसी है उसके बारे में चर्चा करेंगे। इनकी परमानेंट आपको स्टाफ नर्स की पोस्ट है उसके बारे में हम यहाँ पर क्या करने वाले हैं, डिस्कस करने वाले हैं। वैकेंसीज के बारे में कंप्लीटली आपको जानकारी दूंगा। सबसे पहले देख लीजिएगा वैकेंसी आपको NITRD की तरफ से आपको यहाँ पर जो वैकेंसी है वो आपको यहाँ पर प्रोवाइड की गई है। कितनी आपकी पोस्ट रहेंगी, ठीक है, कौन कौन एलिजिबल्स रहेंगे, सारी चीज़ों के बारे में यहाँ पर डिस्कस करेंगे और डिटेल में क्या करने वाले हैं, चर्चा करने वाले हैं आप सभी के साथ। तो इस वीडियो के साथ आप रेगुलरली बने रहेगा। परमानेंट आपकी भर्ती रहेगी, कोई भी कॉन्ट्रैक्चुअल भर्ती आपको यहाँ पर नहीं देखने को मिलेगी, ठीक है। तो यहाँ पर देख लीजिएगा आपको NITRD की तरफ से क्या क्या आपकी रहने वाली है, कौन कौन सा सिलेबस रहेगा। यहाँ पर नर्सिंग ऑफिसर की आपकी जो पोस्ट है वो आपको देखने को मिल जाएगी। इसके अंदर पे लेवल की अगर मैं बात करूँ तो लेवल सात के हिसाब से आपकी जो सैलरी है वो आपकी रहने वाली है, यानी कि चौवालीस हज़ार नौ सौ रुपये से लेकर एक लाख बीस हज़ार रुपये तक आपकी जो सैलरी है वो आपकी यहाँ पर जा सकती है। असेंशियल क्वालिफिकेशन के बारे में अगर मैं आपको डिस्कस करके बताऊँ कि इस वैकेंसी का जो असेंशियल क्वालिफिकेशन है वो आपका क्या रहेगा, तो असेंशियल क्वालिफिकेशन देख लीजिएगा। जो जीएनएम कैंडिडेट है वो भी इस वैकेंसीज को अप्लाई कर सकते हैं, बीएससी नर्सिंग कैंडिडेट अप्लाई कर पाएंगे, post BSc nursing candidate apply कर पाएंगे और इंटरेस्टिंग है तो एमएससी नर्सिंग कैंडिडेट भी क्या कर सकते हैं, इस पोस्ट को अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। यानी कि नर्सिंग के अंदर जिन्होंने डिग्री या डिप्लोमा कर रखा है वो सभी मेरे साथी इस वैकेंसीज को अप्लाई कर पाएंगे। एज लिमिट के बारे में अगर थोड़ी सी चर्चा कर लें तो एज लिमिट यहाँ पर देख लीजिएगा, अट्ठारह ईयर इसकी एज लिमिट है और पैंतीस ईयर इसकी मैक्सिमम है और अट्ठारह ईयर इसकी क्या है, मिनिमम एज लिमिट है, ठीक है। इस प्रकार से आपको यहाँ पर जो एज लिमिट है वो आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगी। अठारह से पैंतीस आपकी एज लिमिट यहाँ पर रहने वाली है। एप्लीकेशन फीस देख लीजिएगा, ओबीसी कैटेगरी के लिए तीन हज़ार रुपये रहेगी, एस सी एस टी के लिए चौबीस सौ रुपये की रहेगी, ठीक है। और जो फिजिकल हैंडीकैप कैंडिडेट हैं उनके लिए यहाँ पर नील रहने वाली है, यानी कि कोई भी आपकी एप्लीकेशन फीस यहाँ पर आपको देखने को नहीं मिलेगी, ठीक है। ये तो हो गई आपकी यहाँ पर NITRD किस तरफ से, NITRD की तरफ से आपको वैकेंसी देखने को मिलेगी। अगर एक्सपेक्टेड आपको वैकेंसी की मैं बात करूँ कि पोस्ट आपकी यहाँ पर लगभग कितनी देखने को मिलेंगी, तो आपको NITRD के अंदर आपको लगभग ट्वेंटी प्लस आपके यहाँ पर जो पोस्ट हैं वो आप रह सकती हैं। लेकिन इंटरेस्टिंग और सबसे अपॉर्चुनिटी आपको क्या रहेगी जिस सेल के लिए आप काफ़ी टाइम से वेट कर रहे हैं, ये भर्ती आपको जो NITRD की जो आपको भर्ती देखने को मिलेंगी, ठीक है। NITRD की भर्ती भी आपको किसके अंदर, नॉर्सेट सेवन के अंदर ही देखने को मिलेंगी। मैंने आपको कल एक सेपरेट वीडियो भी बताया था कि NITRD की आपको नॉर्सेट सेवन के अंदर ही इंक्लूडेड है और हमेशा NRTI की तरफ से जितने भी परमानेंट जो नर्सिंग ऑफिसर की वैकेंसी आती है वो हमेशा नॉर्सेट से नॉर्सेट के अंदर इंक्लूड होके आती है। तो नॉर्सेट सेवन के अंदर आपकी यहाँ पर जो वैकेंसियाँ हैं वो आपकी इंक्लूड की जाएंगी NITRD की तरफ से, परमानेंट भर्ती रहेगी। एज लिमिट आपकी यहाँ पर रहने वाली है। रिलैक्सेशन की अगर मैं यहाँ पर बात करूँ तो गवर्नमेंट रूल के हिसाब से, सेम गवर्नमेंट रूल के हिसाब से आपका रिलैक्सेशन यहाँ पर रहेगा। एस सी एस टी के लिए पाँच ईयर का, ओबीसी के लिए थ्री ईयर का और पीडब्ल्यूडी के लिए दस ईयर का, ठीक है। इस प्रकार से आपका जो एज रिलैक्सेशन है वो आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा।
बात करेंगे कि एप्लीकेशन फॉर्म को आपको कहाँ से भरना है, तो एप्लीकेशन फॉर्म को इसकी official website W W dot aiims exam dot A C dot in से ही आपको एप्लीकेशन फॉर्म को भरना होगा, क्योंकि NITRD का जो एग्जाम है वो भी किससे करवाया जाता है, एम्स दिल्ली की तरफ से ही हमेशा करवाया जाता है। तो अगर एम्स दिल्ली की तरफ से करवाया जाता है तो ये आपका नॉर्सेट सेवन के अंदर ही इंक्लूड होके आएगा। तो आपको क्या करना होगा, नॉर्सेट वाला फॉर्म है वो ही आपको यहाँ पर फिलअप करना होगा, ठीक है। तो नॉर्सेट वाले फॉर्म के अंदर आप फिलअप कर दोगे तो आपको वहाँ पर सारी भर्तियाँ हैं वो आपकी इंक्लूड की जाएंगी। फिर आपको किसी भी पोस्ट के लिए या फिर किसी भी स्पेशल हॉस्पिटल के लिए आपको अलग से यहाँ पर भर्ती के लिए आपको एप्लीकेशन फीस को नहीं एप्लीकेशन फॉर्म को आपको नहीं डालना पड़ेगा और ना ही आपको अलग से एप्लीकेशन फीस देनी पड़ेगी, ठीक है। आपको सिर्फ क्या करना होगा, आपको सिर्फ नॉर्सेट सेवन का वहाँ पर आपको एप्लीकेशन फॉर्म डालना होगा। बाकी आपकी सारी जितनी भी सेंट्रल गवर्नमेंट के हॉस्पिटल हैं या फिर जितनी भी आपकी स्टेट गवर्नमेंट के हॉस्पिटल इंक्लूडेड हैं नॉर्सेट के अंदर, उन सभी का जो आपका एप्लीकेशन फॉर्म है वो आपका वहाँ पर भरा जाएगा बिना कोई डाउट के, ठीक है। फिर उसके बाद में आपको अलग से कोई भी एप्लीकेशन फॉर्म को नहीं भरना है। तो ये तो होगी NITRD की तरफ से जो एप्लीकेशन फॉर्म जो आप सभी का आने वाला है। और NITRD की तरफ से हमेशा से परमानेंट जो आपकी नर्सिंग ऑफिसर की वैकेंसियाँ हैं वो आपको देखने को मिली है। परमानेंट आपकी यहाँ पर नर्सिंग ऑफिसर की वैकेंसी रहेगी, कोई भी कॉन्ट्रेक्चुअल नहीं रहेगी। आप एप्लीकेशन फॉर्म को क्या करें, डालें, आपको हो सकता है आपको NITRD के अंदर आपको ये चीज़ें देखने को मिल सकती है। उसके बाद में यहाँ पर थोड़ी सी चर्चा कर लेता हूँ कि काफ़ी सारे जो नॉर्सेट सेवन की आपको वीडियो अपलोड की थी उसके अंदर काफ़ी सारे मेरे प्यारे साथी कमेंट कर रहे थे कि सर नॉर्सेट की आपने जो वीडियो अपलोड की है उसके अंदर मिनिमम क्वालिफिकेशन यानी कि नॉर्सेट सेवन के अंदर पूरी डिटेल जानकारी दे दीजिए कि मिनिमम क्वालिफाइंग मार्किंग क्या रहेगा, एग्जाम किस टाइप से रहेगा, ठीक है, और मिनिमम मार्किंग शॉर्टलिस्ट के अंदर कितने कैंडिडेट रहेंगे, पोस्ट क्या रहेंगी। तो वो अभी आपके लिए डिटेल वीडियो जल्द ही प्रोवाइड करवा दूंगा कि कौन कौन कैंडिडेट एलिजिबल रहेंगे, क्या नेगेटिव मार्किंग रहेगी, एप्लीकेशन फॉर्म कब से स्टार्ट होंगे। सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ आपकी ये रहेगी कि आपके एप्लीकेशन फॉर्म है वो आपके कब से स्टार्ट होंगे, कब आपके एप्लीकेशन फॉर्म यहाँ पर क्या किए जाएंगे, स्टार्ट किए जाएंगे, ठीक है। क्योंकि नॉर्सेट सेवन के एप्लीकेशन फॉर्म आने वाले हैं, आपको पता है जुलाई चल रही है, जुलाई चलने के बाद में अगस्त के अंदर आपको एप्लीकेशन फॉर्म की स्टार्टिंग हो जाएगी। पंद्रह सितंबर को आपका क्या रहेगा, नॉर्सेट का एग्जाम रहेगा, वो फिक्स हो चुकी है डेट, तो उसके लिए आपको डिटेल में चर्चा करने वाला हूँ और डिटेल में आपको जो सारी अपडेट है वो आपको मैं यहाँ पर प्रोवाइड करवाने वाला हूँ। तो बेफिक्र आप टेंशन बिल्कुल भी मत लीजिएगा। आपको ऑल ओवर इंडिया की जितने भी आपको अपडेट हैं सारी अपडेट आपको इस चैनल के माध्यम से रेगुलरली प्रोवाइड करवाता रहूँगा। पूरी पूरी कोशिश करता हूँ सभी साथियों के लिए टाइम टू टाइम अपडेट लाता रहूँ। सबसे important is all over India की जितने भी टाइम टू टाइम अपडेट आपको इस चैनल के माध्यम से मिलती रहेंगी। रेगुलरली आप सभी को यहाँ पर अपडेट मैं प्रोवाइड करवाता रहूँगा कि भर्ती आपको क्या कौन कौन सी भर्ती आ रही है, एप्लीकेशन फॉर्म किन के आ रहे हैं, एडमिट कार्ड किन के आ रहे हैं, तो सभी की रेगुलरली आपको यहाँ पर इन्फॉर्मेशन देने वाला हूँ। तो आपको रेगुलरली इस चैनल के साथ सपोर्ट बनाए रखना है। सभी साथियों का निवेदन है सभी ऐसे ही प्यार बनाए रखें जिस टाइप से हमें प्यार बना रहे हैं। बाकी आपको बिल्कुल भी कोई भी चीज़ की दिक्कत नहीं लेनी है, सारी आपको अपडेट देता रहूँगा। नॉर्सेट के full detail one by one आप अपडेट आपको इस चैनल के माध्यम से आपको मिलती रहेंगी, ठीक है। एक जो इंपॉर्टेंट चीज़ बता दूँ कि यूपीसीएचओ के अंदर डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन से रिलेटेड काफ़ी क्यूरी आती है। जैसे अगर मैं कोई भी वीडियो डालता हूँ तो उसके नीचे आपको कमेंट आते हैं कि सर यूपीसीएचओ के बारे में बता दीजिए, तो मैं आपको बता दूँ यूपीसीएचओ के डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन अभी नहीं होंगे। हाल ही में जो नोटिफिकेशन फैलाया गया था वो नोटिफिकेशन भी क्या था, फेक था, ठीक है। वो नोटिफिकेशन भी आपका क्या था, फेक था। अभी और टाइम लगेगा डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन के लिए, तो अभी डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन नहीं होंगे, ठीक है। तो ये आपकी इन्फॉर्मेशन थी। अगर आपको ये इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को ऑन कर लीजिएगा, वीडियो को अपने फ्रेंड सर्कल के अंदर ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर लीजिएगा। बाकी आपको मिलते हैं कोई नई अपडेट के साथ। Thank you so much. जय हिंद, जय टाइम टू टाइम अपडेट लाता रहूँ। सबसे important is all over India की जितने भी टाइम टू टाइम अपडेट आपको इस चैनल के माध्यम से मिलती रहेंगी। रेगुलरली आप सभी को यहाँ पर अपडेट मैं प्रोवाइड करवाता रहूँगा कि भर्ती आपको क्या कौन कौन सी भर्ती आ रही है, एप्लीकेशन फॉर्म किन के आ रहे हैं, एडमिट कार्ड किन के आ रहे हैं, तो सभी की रेगुलरली आपको यहाँ पर इन्फॉर्मेशन देने वाला हूँ। तो आपको रेगुलरली इस चैनल के साथ सपोर्ट बनाए रखना है। सभी साथियों का निवेदन है, सभी ऐसे ही प्यार बनाए रखें जिस टाइप से हमें प्यार बना रहे हैं। बाकी आपको बिल्कुल भी कोई भी चीज़ की दिक्कत नहीं लेनी है, सारी आपको अपडेट देता रहूँगा। नॉर्सेट के full detail one by one आप अपडेट आपको इस चैनल के माध्यम से आपको मिलती रहेंगी, ठीक है। एक जो इंपॉर्टेंट चीज़ बता दूं कि यूपीसीएचओ के अंदर डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन से रिलेटेड काफ़ी क्यूरी आती है। जैसे अगर मैं कोई भी वीडियो डालता हूँ तो उसके नीचे आपको कमेंट आते हैं कि सर यूपीसीएचओ के बारे में बता दीजिए, तो मैं आपको बता दूं यूपीसीएचओ के डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन अभी नहीं होंगे। हाल ही में जो नोटिफिकेशन फैलाया गया था वो नोटिफिकेशन भी क्या था, फेक था, ठीक है। वो नोटिफिकेशन भी आपका क्या था, फेक था। अभी और टाइम लगेगा डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन के लिए, तो अभी डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन नहीं होंगे, ठीक है। तो ये आपकी इन्फॉर्मेशन थी। अगर आपको ये इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को ऑन कर लीजिएगा, वीडियो को अपने फ्रेंड सर्कल के अंदर ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर लीजिएगा। बाकी आपको मिलते हैं कोई नई अपडेट के साथ। Thank you so much. जय हिंद, जय।